Hey guys it's me again मेरा नाम कविता है और मैं मुंबई में रहती हूँ। जी हाँ मैं सच में मुंबई में रहती हूँ। तो नॉर्मली जिसके घर पे बच्चे हैं तो कभी कभी ना दो बार अलग अलग से खाना बन ही जाता है, क्योंकि बच्चों के लिए अलग बनाना होता है और बड़ों के लिए अलग बनाना होता है।
हितू आप क्या खाओगे? क्या खाना है?
क्योंकि कभी कभी ना बड़ों को थोड़ा स्पाइसी खाना होता है कभी कभी पिज़्ज़ा, बर्गर, पानी पूरी भेल पूरी वो चीज़ें खाना होती है जो बच्चों को नहीं पसंद है, पर सिर्फ़ बड़े खाते हैं, बच्चे नहीं खाते हैं।
ओके।
तो हमारे घर पे भी कुछ ऐसी ही हालत है कभी कभी हमारे घर पे भी पानी पूरी, पिज़्ज़ा, बर्गर या फिर कभी कभी चाइनीज़ नूडल्स बनता है तो बच्चे के लिए क्या बनाए? तो नॉर्मली मैं अपने बच्चे के लिए ghee jeera poha बनाती हूँ। तो इधर मैंने बाउल में थोड़ा सा पोहा लिया है। सबसे पहले हमें पोहे को वॉश करना है ताकि उसके अंदर का सारा कचरा और गंदापन और जो गंदा पानी निकल आया है हमें उसको निकाल देना है। इसी तरह से हमें दो बार पोहा धोना है। धोने के बाद ना पोहा को हमें साइड में रख देना है। उसके बाद एक कढ़ाई में मैंने दो से तीन चम्मच जितना घी ले लिया है। तो अभी बच्चे के लिए बना रहे हैं, इसलिए मैंने घी का इस्तेमाल किया है। आप चाहे तो ऑयल का इस्तेमाल भी कर सकते हो। इसके अंदर मैंने एक चम्मच जितना जीरा डाला है। थोड़ा सा हमें कड़ी पत्ता डालना है। अभी बच्चे के लिए बना रहे हैं, इसलिए मैंने मिर्च नहीं डाली है। उसके बाद मैंने एक टमाटर डाला है। टमाटर को हमें थोड़ी देर के लिए सौटे करना है। जब तक टमाटर ना हल्का सा सॉफ्ट ना हो जाए ना, तब तक उसको दो से तीन मिनट के बाद ना टमाटर गल जाएगी।
पकाना है।
उसके बाद मैंने ड्राई फ्रूट डाला है। तो इधर मैंने काजू डाला है, थोड़े से पीनट डाली है। आप चाहे तो बादाम, अखरोट आपके बच्चे को जो भी ड्राई फ्रूट पसंद है वो डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाली है, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच मैंने धनिया जीरा पाउडर डाला है और स्वाद अनुसार हमें नमक डालना है। थोड़ा सा मैंने शक्कर डाला है ताकि मैंने टमाटर एक पूरा डाल दिया है। तो टमाटर ना थोड़ा सा खट्टा होता है और मैंने इसके अंदर नींबू नहीं डाला है क्योंकि मैंने एक पूरा टमाटर का इस्तेमाल किया है। सारे मसाले डालने के बाद हमें पोहा एंड में डाल लेना है। पोहा को अच्छे से मिक्स करने के बाद हमें थोड़ी देर के लिए उसको धीमी आंच पे चलाना है। थोड़ी देर के बाद हमें इसको ढक देना है। दो मिनट तक हमें पोहा को ढक के रख देना है धीमी आंच पे ना, तो पोहा ना अच्छे से पक जाएगी और सारे मसाले भी पक जाएँगे। लो जी, हो गया बच्चों के लिए पोहा तैयार। वैसे कभी-कभी ghee jeera poha मैं अपने बच्चे के tiffin box में भी बना देती हूँ। और जब भी घर पे ना कुछ ऐसा बने कि जो बड़े खाते हैं पर बच्चे नहीं खाते हैं, जैसे कि पानी पूरी मेरा बच्चा तो कभी नहीं खाता है क्योंकि तीखा होता है। कभी-कभी हम कुछ स्पाइसी बनाते हैं जैसे कि नूडल्स है, सूप है, जो मेरा बच्चा नहीं खाता है, तो मैं ghee jeera poha बना के उसको देती हूँ। इसको ना बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, सिर्फ पाँच मिनट में रेडी हो जाता है।
तो इसमें टेस्ट भी है और हेल्थ भी है। बच्चे को बिस्किट, चिप्स या फिर चौकोस देने से अच्छा तो पाँच मिनट का हेल्दी वाला पोहा बना दो। बच्चे भी खुश, मम्मा भी खुश, ना ज़्यादा पैसा लगेगा ना ज़्यादा टाइम लगेगा। इवन बच्चे के लिए हम थोड़ा सा बनाते कोई चीज़ तो थोड़ा ज़्यादा ही हो जाता है। तो इन शॉर्ट मैं एक के लिए ब्रेकफास्ट बनाती हूँ तो हम दोनों के लिए हो ही जाता है। तो ऐसे नए नए वीडियो रेसिपी और आइडिया के लिए मेरा चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.